बीएड एवं बीएसटीसी कर रहे एवं कर चुके समस्त साथियों का GYANDhara Harsoli चैनल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। साथियों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए आपको अंत तक इस वीडियो को देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं नई शिक्षा नीति दो हज़ार उन्नीस में शिक्षक भर्ती हेतु किए गए साक्षात्कार के प्रावधानों के विषय में। दोस्तों, बहुत से साथियों के कमेंट्स इस विषय पर पूछे गए, इसलिए आज नई शिक्षा नीति के इस पहलू पर हम आपको प्रमाण सहित बताएंगे। साथियों, आपके द्वारा बार-बार उसी विषय पर कमेंट पूछा जाता है जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। इसके लिए साथियों, आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपकी प्रत्येक समस्या और भविष्य में आने वाली नई अपडेट की चर्चा करते ही रहते हैं। साथियों, हमारी प्रत्येक वीडियो आपको समय पर मिल सके, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर दबा लें। फिर भी यदि आप बीएसटीसी या बीएड संबंधी प्रत्येक वीडियो देखना चाहते हैं तो बीएसटीसी तथा बीएड की प्लेलिस्ट का लिंक आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने प्रोवाइड करा दिया है, वहां से आप इन्हें देख सकते हैं। इसके लिए आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं साथियों आज के इस टॉपिक के विषय में। आपको बता दें, बहुत से साथी इस विषय पर कंफ्यूज्ड है कि आने वाली जो शिक्षा नीति है इसमें जो शिक्षक भर्ती होगी उसमें इंटरव्यू लिया जाएगा या नहीं। साथियों, इस बात को हम समझाएं आपको, इससे पहले आपको इससे पिछले वाली जो शिक्षा नीति है उसकी चर्चा करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपके समझ में आज की बात तभी आएगी जब आप इससे पिछले वाली जो शिक्षा नीति है उसको देखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं दो हज़ार सत्रह अठारह की शिक्षा नीति की तरफ। साथियों, ये है दो हज़ार सत्रह अठारह की शिक्षक नीति का ड्राफ्ट। इसमें आपको कुछ पॉइंट दिखाना बहुत ज़रूरी है जिससे हम आज के टॉपिक पर चर्चा कर सकें। दोस्तों, इसका बिंदु नंबर जो एक है उसको देखिए। आंगनबाड़ी को प्री प्राइमरी स्कूल में बदला जाएगा, राज्य एक साल के भीतर कोर्स बनाएंगे। इसी के साथ शिक्षकों का जो कैडर है वो भी अलग बनाया जाएगा। तो क्या बताइए, आज तक आंगनबाड़ी को प्री प्राइमरी स्कूल में तो बदला, लेकिन क्या शिक्षकों का कैडर अलग बनाया? नहीं हुआ। इसी के साथ नियम नंबर दो देखिए, सभी primary school pre primary school से सुसज्जित होंगे। आंगनबाड़ी केंद्रों को स्कूल कैंपस में स्थापित किया जाएगा। इसी के साथ में नियम नंबर ती, तीन कह रहा है, यहाँ पे देखिए कि आर टी ई को बारहवीं तक ले जाया जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखा देते हैं कि आर टी ई बिंदु पाँच पर है कि इसे बारहवीं तक लागू किया जाएगा। इसी के साथ में कक्षा छः से आई सी टी प्रारंभ होगी। आई सी टी आज भी कक्षा नौ और दस के लिए ही है। इसी के साथ आप प्रावधान इसके संख्या जो बारह है उसको देखिए। बारह में कहा गया है विद्यालय के कार्यों का कंप्यूटरीकरण तथा शिक्षक छात्रों की उपस्थिति ऑनलाइन मॉनिटरिंग होगी। तेरह में कहा गया है कि राज्यों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अलग से शिक्षक भर्ती आयोग होगा। नियुक्ति पारदर्शी और मेरिट के आधार पर होगी। क्या कोई अलग से कोई शिक्षक भर्ती आयोग हुआ है? इसी के साथ में बिंदु संख्या सत्रह में कहा गया था हर पाँच साल में शिक्षकों को एक परीक्षा देनी होगी। ये भी प्रावधान किया गया था एफिशिएंसी टेस्ट का। इसे उनके प्रमोशन तथा इंक्रीमेंट से जोड़ा जाएगा। बिंदु बीस में कहा गया था नई संस्थाओं को खोलने के बजाय मौजूदा शिक्षण संस्थाओं को मजबूत किया जाएगा। इसी के साथ बिंदु संख्या इक्कीस में कहा गया था मिड डे मील का दायित्व शिक्षकों के ऊपर से हटाकर महिला एवं स्वयं सहायता समूहों को दिया जाएगा। भोजन बनाने की केंद्रीकृत प्रणाली विकसित की जाएगी। तो दोस्तों ये दो हज़ार सत्रह अठारह का ड्राफ्ट आपको दिखाना इसलिए अनिवार्य था कि इसके अंतर्गत हमने जिन बिंदुओं को आपको नोट कराया ये उस बिल्कुल सेलेक्टेड बिंदु थे। हालांकि ड्राफ्ट काफ़ी लंबा है लेकिन अपने से जुड़ी ये ही कुछ खास बातें थी। अब आपको यहाँ पर ये बात बतानी बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि क्या बताइए इनमें से कितनी बातें जो हैं वो लागू हुई। फिर इसी इसी वजह से हम आपको बता दें शिक्षा नीति का जो ड्राफ्ट तैयार होता है वो बहुत स्ट्रिक्ट होता है, लेकिन राज्यों को इसमें संशोधन का अधिकार होता है। इसलिए राज्य इसको हूबहू लागू न करके इनको संशोधनों सहित लागू करते हैं। अब हम आपको लिए चलते हैं दो हज़ार उन्नीस की शिक्षा नीति की तरफ। दोस्तों दो हज़ार उन्नीस की शिक्षा नीति में जो हमारे लिए महत्वपूर्ण बात थी वो ये थी कि शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया को सख्त और पारदर्शी बनाया जाएगा। इससे समाज में शिक्षकों के पेशे के प्रति भरोसा और सम्मान पैदा होगा, जिससे शिक्षकों में भी आत्मविश्वास आएगा। नियुक्ति के लिए पहली स्क्रीनिंग टेट होगी। वर्तमान जो टेट है उसमें को बेहतर और सुदृढ़ बनाया जाएगा, जिससे अभिलाषी शिक्षकों की क्षमता और ज्ञान का अधिक सार्थक परीक्षण सुनिश्चित हो सकेगा। स्कूल शिक्षा के सभी स्तरों, बुनियादी शिक्षा, उच्च प्राथमिक और माध्यमिक को शामिल करते हुए टेस्ट टेट जो है उसका और अधिक विस्तार किया जाएगा। इसके अतिरिक्त विषय शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में उनके संबंधित विषय में प्राप्त एन टी ए परीक्षा के अंकों को भी शामिल किया जाएगा।
प्राइवेट स्कूलों के शिक्षकों के लिए टेट्स, राज्य या फिर केंद्र स्तरीय और एन टी ई परीक्षा पास करना अनिवार्य होगा। लिखित परीक्षाओं से शिक्षक की स्थानीय भाषा पर पकड़, शिक्षण के प्रति जोश और उत्साह को नहीं आंका जा सकता, जो कि एक उत्कृष्ट शिक्षक के गुणों में शामिल है। इसके लिए इच्छुक शिक्षकों के लिए दूसरे चरण की स्क्रीनिंग चयन प्रक्रिया स्थापित की जाएगी। इसमें साक्षात्कार और पाँच सात मिनट तक कक्षा में पढ़ाने का प्रदर्शन शामिल होगा। दूसरे चरण की स्क्रीनिंग चयन प्रक्रिया को स्थानीय बी आर सी में कराया जाएगा और अगर यह संभव नहीं हो तो टेलीफोन के माध्यम से साक्षात्कार और शिक्षण प्रदर्शन का वीडियो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भेजा जा सकेगा। तो दोस्तों, यहाँ जो नोटेबल पॉइंट थे तो ये था कि इच्छुक शिक्षकों के लिए ध्यान देना, यहीं से आपके लिए एक राहत भरी खबर मिल सकती है कि स्टेट्स जो है उनको इसमें संशोधन का अधिकार होता है। और इसमें क्लियर दिया है कि ये जो इंटरव्यू है ये ऑप्शनल रखे जाएं। ऑप्शनल रखने का अर्थ है इनको रखना अनिवार्य नहीं है। और इसका जो प्रावधान किया गया था वो भी बी आर सी अर्थात ब्लॉक लेवल पे कोई आ, कमेटी बनाई जाएगी और वो स्क्रीनिंग कमेटी ही वो इस चयन प्रक्रिया या साक्षात्कार को आयोजित कराएगी। तो ये वैसे भी सेंटर के द्वारा ऑप्शनल रखा गया था। अब हम आपको प्रमाण सहित दिखाते हैं कि स्टेटों ने इसके प्रति क्या एक्शन लिया। सबसे पहले चूंकि राजस्थान में अभी प्रक्रिया होने वाली है या होगी यूं कहें, तो इस पर स्टेट गवर्नमेंट भी यही एक्शन लेगी जैसा कि हम आपको दिखा रहे हैं यू पी सरकार के द्वारा एक्शन लिया गया है। ये देखिए, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग एवं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा आयोग। तो इसमें क्या किया गया हम आपको दिखा दें, जो दिखाने वाली चीज़ आपको वो ये है। इस चीज़ को हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ जो शिक्षक भर्ती या यूँ कहें कि राज्य सरकार की सेवाएं हैं, इनको तीन भागों में बांटा गया है। एक तो क वर्गीय सेवाएं, इसमें उच्च शिक्षा में सहायक आचार्य एवं महाविद्यालय के प्राचार्यों के चयन संबंधी सेवाएं सम्मिलित होंगी, अर्थात ये हायर सेकेंडरी और कॉलेज एजुकेशन के लिए है। क ख वर्गीय सेकंड ग्रेड अर्थात माध्यमिक शिक्षा में जो सेकेंडरी एच एम होते हैं, प्रवक्ता होते हैं और टीचर होते हैं उनके लिए। नंबर थर्ड जो है ये ये है हमसे रिलेटेड गैर वर्गीय सेवाएं, प्राथमिक शिक्षा में सहायक अध्यापकों की नियुक्ति संबंधी सेवाएं इस गै में सम, समाहित होंगी। अब गै के संबंध में यू पी सरकार के द्वारा क्या प्रावधान किए गए उनको हम देखते हैं।
यहाँ देखिए, गैर वर्गीय सेवाएं वही तृतीय श्रेणी अध्यापकों से संबंधित प्राथमिक शिक्षा में सहायक प्राध्यापक, सहायक प्राध्यापक का अर्थ यहाँ सहायक अध्यापक ही समझे, तृतीय श्रेणी अध्यापक हेतु साक्षात्कार नहीं होगा। इस परीक्षा में अभ्यर्थी के भाषा ज्ञान, शिक्षक अभिरुचि, सामान्य अध्ययन पर आधारित लिखित परीक्षा एवं केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार द्वारा अर्हता निर्धारित टेट अथवा सी टेट के प्राप्त अंकों के वन फोर्थ अंक तथा अभ्यर्थी के मेरिट का अंक भी निर्धारित कर चयन किया जाएगा। तो ये यू पी सरकार का नोटिफिकेशन है। जो गैर वर्गीय सेवाएं हैं, तृतीय श्रेणी की जो सेवाएं आती हैं, उनके लिए शिक्षक भर्ती के संबंध में जो शिक्षक शिक्षा नीति आई थी उसके साक्षात्कार के प्रावधान को यहाँ नकारा गया है। वहाँ भी मैंने आपको दिखाया था कि वहाँ भी इसको ऑप्शनल ही रखा गया था, कंपलसरी नहीं था, और स्टेट गवर्नमेंट्स को इसमें छूट होती है। तो स्टेट गवर्नमेंट्स अपनी क्या एक्शन लेगी तो ये तय है बिल्कुल। तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती की तो बात छोड़िए, प्रथम श्रेणी अध्यापक भर्ती में भी राजस्थान सरकार ने इंटरव्यू हटा रखा है। आपको बता दें, इंटरव्यू केवल और केवल उच्चतर अर्थात कॉलेज शिक्षा सेवाएं या फिर प्रशासनिक सेवाओं में ही रखा गया है, इसलिए यहाँ इंटरव्यू का कोई प्रश्न पैदा हो ही नहीं सकता। इसलिए आप निश्चिंत रहें, जब भी आगामी तृतीय श्रेणी अध्यापकों की भर्ती होगी उसमें इंटरव्यू नहीं होगा, आप निश्चिंत रहें इस संबंध में। दोस्तों, यह अपडेट आपके लिए बहुत ज़रूरी थी, इसलिए हम इसको आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, क्योंकि आप में से बहुत से साथियों के भी इस संबंध में कमेंट आ रहे थे। दोस्तों, अंत में आपसे एक रिक्वेस्ट यही है, आपको बता दें, आपके बार बार कमेंट्स उसी विषय से रिलेटेड आते हैं जिस विषय की वीडियो हम बना चुके हैं।
अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक।
दोस्तों, यह चैनल आपके लिए समर्पित है। राजस्थान के परीक्षार्थियों, बेरोजगारों के लिए यह चैनल चौबीस आवर समर्पित है। आज जो भी कमेंट करते हैं, जो भी आपकी समस्या होती है, हम उसका रिप्लाई करने का पूरा प्रयास करते हैं। और हमारी आपके कमेंट आधारित वीडियो की जो श्रृंखला है वो नियमित रूप से जारी रहेगी। लेकिन आपसे यही निवेदन है, आप जब भी कमेंट करें तो कमेंट में अपना नाम और अपना डिस्ट्रिक्ट ज़रूर देवें, जिससे हमें मालूम हो सके कि हमारे जो साथी हैं वो किस ज़िले से हैं और उनकी समस्या क्या है। आपके द्वारा पूरा आइडेंटिटी देने के बाद ही आपके जो कमेंट है उसको सबसे पहले शामिल किया जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।